हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक popup stick, या फिर आप उसे Magical stick भी बोल सकते हैं। दोस्तों अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं और आप उन्हें अगर ये चीज़ बना के देंगे तो वो उससे बहुत फ़न करेंगे, बहुत इंजॉय करेंगे। तो चलिए दोस्तों आपको ये Magical stick बनाना सिखाते हैं कि ये किस तरह से बनाएंगे और किस तरह से ये काम करेगी। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं और इस इंटरेस्टिंग सी चीज़ को बनाना स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको दिखाते हैं कि ये Magical stick किस तरह की है। आप देख सकते हैं कि ये कुछ इस तरह से ये वर्क करेगी। और अब दोस्तों इसको बनाना शुरू करते हैं। ये दोस्तों टोटली हमने पेपर से बनाया है। तो यहाँ पे हमने चार ए फोर साइज़ के दो अलग-अलग कलर के यहाँ पे पेपर लिए हैं और यहाँ पे हम तीन जो ए फोर साइज़ के पेपर हैं उनको स्क्वायर शेप में कर लेंगे। जो एक्स्ट्रा पेपर होगा उसे हम निकाल देंगे। हमने इसकी चारों भुजाएं बराबर करके तीन पेपर को इस तरह काट लेना है। और आप देख सकते हैं कि हमने साइड में एक ग्रीन पेपर को निकाल के रख दिया है, वो हमारा पूरा ए फोर साइज़ का ही इसमें काम आएगा। तो यहाँ पे हमने स्क्वायर यहाँ पे तीन पेपर कर लिए हैं और उसको भी हमने बीच से कुछ इस तरह से फोल्ड कर दिया है और इसको कट कर लेना है। तो यहाँ पे दोस्तों हमारे चार पीस होंगे पिंक कलर के और दो पीस होंगे ग्रीन कलर के। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमने सबसे पहले पिंक को लेना है अब और पिंक को फ्लिप फोल्डिंग करनी है। फ्लिप फोल्ड एक बार उल्टा रखकर और एक बार सीधा रखकर हमें इस तरह से एक स्प्रिंग टाइप में जिगजैग पैटर्न तैयार करना है। तो चलिए जल्दी से आपको दिखा देते हैं। और ऐसे ही हमें चारों, ऐसे ही दोस्तों हमें चारों जो हमारे पिंक कलर के पेपर हैं उनको कर लेना है। और ये देखिए हमने चारों को यहाँ पे फ्लिप फोल्ड कर लिया है। और अब दोस्तों इसमें हमें एक दूसरे को आपस में जोड़ना है। तो यहाँ पे हमने फेविकॉल का यूज़ किया है और चारों को हमें एक दूसरे से चिपका देना है जिससे कि ये थोड़ा सा बड़ा हो सके। अगर आप चाहें तो पहले भी इनको आपस में जोड़ के, जब पट्टियाँ थीं तो आपस में जोड़ के इस तरह से बना सकते हैं, लेकिन ऐसे ज़्यादा आसानी रहेगी। उसके बाद में दोस्तों इसके नीचे साइड में हमें ग्लू लगाना है और जो हमने ए फोर साइज़ का पेपर रखा था बिना कटा हुआ, वो हमें कुछ इस तरह से लेकर और ग्लू लगाते हुए इसको हमें एक स्टिक शेप में बना लेना है। और ये दोस्तों हमने पूरा इसको लपेट दिया है और ग्लू से इसको अच्छे से फिक्स कर देंगे जिससे कि ये खुले ना। तो यहाँ पे देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये एक स्टिक शेप में बन चुका है। और दोस्तों हमने जो पेपर कट किया था उसको भी हम इसके ऊपर रखेंगे और इसको हम स्लाइडर बनाएंगे इसके ऊपर लपेट के। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये स्लाइड हो रहा है इस तरह। और उसके बाद में दोस्तों हमें धागा लेना है। धागे को हम थोड़ा सा लंबा रखेंगे। लंबा रखने के बाद में हमें जो ऊपर पिंक कलर का वो लगाया है, इसी इसके हम दोनों साइडों में अंदर की ओर धागे को चिपका देंगे।
कुछ इस तरह। आप यहाँ पे चाहें मोटा या पतला कोई भी धागा ले सकते हैं। तो हमने यहाँ पे ऊन का यूज़ किया है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये दोनों तरफ हमने इसको चिपका दिया है और स्लाइडर को हम ऊपर करेंगे इस तरह। और यहाँ पे करने के बाद में जो धागे हमारे बाहर की ओर निकले हुए हैं इनको भी हमें अब चिपकाना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे टेप से इसको फिक्स करेंगे, उसके बाद में हम इस पर फेविकॉल भी लगा देंगे। तो यहाँ पे हमने एक ऊपर साइड में लगाया है और एक नीचे साइड में लगा देंगे। ये धागे आपके बिल्कुल बराबर होने चाहिए, बस नीचे लटके ना। एक अगर आपके धागे ज़्यादा लंबे हैं तो आप उसे आप उसे काट दीजिएगा। और यहाँ पे दोस्तों हम फेविकॉल लगा देंगे इसके बाद में। और फेविकॉल आपको पूरे पे लगा देना है क्योंकि इसके ऊपर हम कवर लगाएंगे। तो जो हमारा सेकंड पेपर जो हमने काट के रखा था वो इसके ऊपर बना देंगे। इसके ऊपर हमें लपेट देना है और इस पर भी हम ग्लू लगा के इसको बिल्कुल चिपका देंगे। और लगभग दो से तीन मिनट सूखने के बाद में यहाँ पे ये रेडी हो जाएगा। और थोड़ा सा डेकोरेशन के लिए हमने यहाँ पे एक बटरफ्लाई शेप में एक पेपर को काट लिया है और इसके ऊपर हम लगा देंगे, जो कि देखने में थोड़ा सा और अच्छा लगने लगेगा। तो यहाँ पे हमारी Magical stick बिल्कुल तैयार है दोस्तों। आप इसे देख सकते हैं कि ये किस तरह से काम कर रही है। दोस्तों अगर आपके घर में बच्चे हैं और आप उन्हें ये बना के देंगे तो वो बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगे।
सो फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसे शेयर कर दीजिए। और ऐसे इंटरेस्टिंग videos देखने के लिए अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तब तक हम मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।